Hello and welcome back to my channel Spice Up Your English. Guys आज के सेंटेंसेस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो आप अपने डेली लाइफ में गाइस यूज़ करते हैं वही सारे सेंटेंस आपको इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो गाइस अगर आप इन सारे सेंटेंस को सीखना चाहते हैं और अच्छे से English बोलना चाहते हैं तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। गाइस चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला सेंटेंस है, यहाँ पे ये इससे पूछ रहा है कि क्या इससे वह मारता है तुम्हें? Does he use this to hit you? Does he use this to hit you? क्या इससे वह मारता है तुम्हें? Does he use this to hit you? मैं थक चुकी हूँ। I am tired. I am tired. मैं थक चुकी हूँ। मैं क्या करूँ? मैं बस उसे मरना देखना चाहती हूँ। What do I do? I just want him dead. What do I do? मैं क्या करूँ? I just want him dead, यानी कि मैं चाहती हूँ कि वो मर जाए। I just want him dead. वह खड़ूस हार्ट अटैक से भी नहीं मरा। The grouse didn't even die of a heart attack. The grouch didn't even die of a heart attack. वह खड़ूस हार्ट अटैक से भी नहीं मरा। ग्राउच का मतलब होता है कि खड़ूस जो हमेशा गुस्सा रहता है, जो हमेशा लोगों को देख के जलता रहता है, उसे खड़ूस, उसको ग्राउच बोलते हैं। The grouch didn't even die of a heart attack. वह खड़ूस हार्ट अटैक से भी नहीं मरा। एक second, wait a second, wait a second, एक सेकेंड, कब उसे हार्ट अटैक हुआ था? When did he have a heart attack? When did he have a heart attack? कब उसे हार्ट अटैक हुआ था? When did he have a heart attack? पिछले साल उसने एक महीने की छुट्टी ली थी। Last year he took a leave for a month. Last year he took a leave for a month. पिछले साल उसने एक महीने की छुट्टी ली थी। Last year he took a leave for a month. इसीलिए तो ली थी। This is why he took it. This is why he took it, यानी कि उसे हार्ट अटैक आया था इसलिए तो ली थी। This is why he took it. Was it mild or massive? Was it mild or massive? कहने का मतलब है कि गाइज जो हार्ट अटैक आया था वो माइल्ड था या मैसिव था? माइल्ड का मतलब होता है गाइज कि हल्का, और मैसिव का मतलब होता है कि बड़ा, यानी कि बड़े लेवल का, भयानक। वही ये पूछ रहा है कि वॉज इट माइल्ड और मैसिव। तभी ये बोलती है गाइज कि डॉक्टर ने काम का बोझ कम करने की सलाह दी। Doctor advised him to lessen the workload. Doctor advised him to lessen the workload. Doctor ने उन्हें काम का बोझ कम करने के लिए सलाह दी। लेसन का मतलब होता है गाइस कि कम, तो वही यहाँ पे आप रिड्यूस का भी यूज कर सकते हो। Doctor advised him to reduce the workload. Doctor ने उन्हें काम का बोझ कम करने के लिए सलाह दी, यानी कि जो इतना काम करते थे उनको बोले कि काम कम करो। आगे देखते हैं, क्योंकि दूसरा अटैक जानलेवा हो सकता है। Because the second attack can be fatal. Because the second attack can be fatal, क्योंकि दूसरा अटैक जानलेवा हो सकता है। फेटल का मतलब होता है घातक, प्राणनाशक, जानलेवा। तो वही ये बोल रहा है कि because the second attack can be fatal, क्योंकि दूसरा अटैक जानलेवा हो सकता है, इसीलिए डॉक्टर ने उन्हें काम का कम करने का सलाह दी है। उसे दूसरा हार्ट अटैक होगा। He will get another heart attack. He will get another heart attack. उसे दूसरा हार्ट अटैक होगा। He will get another heart attack, लेकिन इस बार वो जानलेवा साबित होगा। But this time it will be fatal.
But this time it will be fatal लेकिन इस बार वो जानलेवा साबित होगा। तो गाइज ये बोल रहा है कि he will get another heart attack उसे दूसरा हार्ट अटैक होगा but this time it will be fatal लेकिन इस बार वो जानलेवा साबित होगा। मैं समझी नहीं I don't understand I don't understand वह बहुत पजेसिव है तुम्हारे लिए। He is very possessive about you he is very possessive about you वह बहुत पजेसिव है तुम्हारे लिए। पजेसिव का मतलब होता है कि मालिकाना हक, वो समझता है कि तुम उसका उसका मालिकाना हक हो। तो वही ये बोला कि he is very possessive about you वो बहुत पजेसिव है तुम्हारे लिए। अगर हम उसे हमारे रिलेशनशिप के बारे में बता दें तो इससे बड़ा शॉक उसके लिए और क्या होगा। What can be more shocking than telling him about our relationship what can be more shocking than telling him about our relationship यानी कि अगर हम उसे अपने रिलेशनशिप के बारे में बताएंगे तो इससे बड़ा शॉक उसके लिए क्या होगा। What can be more shocking than telling him about our relationship पर कैसे? बट how but how पर कैसे? क्या तुम उसे खुद बताओगे? Are you going to tell him yourself are you going to tell him yourself क्या तुम उसे खुद बताओगे? Are you going to tell him yourself उसकी जरूरत नहीं होगी। That won't be necessary that won't be necessary उसकी जरूरत नहीं होगी। That won't be necessary उससे ज़्यादा पावरफुल तरीका है हमारे पास। We have a more powerful tool we have a more powerful tool उससे ज़्यादा पावरफुल तरीका है हमारे पास। We have a more powerful tool Zaidi sir आपको तो मेरी कंपनी का क्रिएटिव हेड होना चाहिए। Zaidi sir you should be the creative head of my company Zaidi sir you should be the creative head of my company आपको तो मेरी कंपनी का क्रिएटिव हेड होना चाहिए। You should be the creative head of my company क्या कहानी बनाई है? What a story you cooked up what a story you cooked up क्या कहानी बनाई है? What a story you cooked up Mister Mehra आपने कहा था कि आप गोल्फ कोर्स गए थे। Mister Mehra you said you went to the golf course Mister Mehra you said you went to the golf course Mister Mehra आपने कहा था कि आप गोल्फ कोर्स गए थे। Mister Mehra you said you went to the golf course to show your presentation अपना प्रेजेंटेशन दिखाने के लिए। टू शो योर प्रेजेंटेशन अपना प्रेजेंटेशन दिखाने के लिए। रॉन्ग गलत, ये गलत है। प्रेजेंटेशन तो एक बहाना था। The presentation was just another excuse the presentation was just another excuse presentation तो एक दूसरा बहाना था। The presentation was just another excuse आप वहां इसलिए गए थे कि आप निश्चित करना चाहते थे कि वह मर गया कि नहीं। You went there because you wanted to make sure he is dead you went there because you wanted to make sure he is dead आप वहां इसलिए गए थे कि आप बस ये मेक श्योर करना चाहते थे कि वो मरा है कि नहीं।
You went there because you wanted to make sure he is dead. Hey Sameer, यहाँ कैसे? Hey Sameer, what brings you here? Hey Sameer, what brings you here? यहाँ कैसे, यानी कि किस लिए यहाँ पे आए हो, कैसे आना हुआ? What brings you here? कुछ जरूरी काम है sir. I have some important work sir. I have some important work sir. कुछ जरूरी काम है सर। तब आगे बोलता है गाइस कि I had to show you something, मुझे आपको कुछ दिखाना था। I had to show you something, देखने की चीज है sir. It's worth watching sir, it's worth watching sir, देखने की चीज है सर। ये गाइस बोल रहे हैं कि I had to show you something, मुझे आपको कुछ दिखाना था। It's worth watching sir, देखने की चीज है sir. It's worth watching sir. What happened? तो गाइस ये देखता है तो इसको कुछ होने लगता है, चक्कर उक्कर आने लगता है। तो ये लड़की पूछ रही है व्हाट हैपेंड, क्या हुआ? What happened? Get the chair, chair लेके आओ, गेट द चेयर। तो ये अपने दूसरे लोग से बोल रहे कि चेयर लेके आओ, get the chair. Are you okay, तुम ठीक हो? Are you okay? Go get the doctor please, go get the doctor please, जाओ डॉक्टर को लेकर आओ, go get the doctor please. तो इसको गाइस हार्ट अटैक फिर से दोबारा आ जाता है। तो ये इस आदमी से बोल रही है कि go get the doctor please, जाओ डॉक्टर को लेकर आओ, get the doctor please. Are you all right, तुम ठीक हो? Are you all right, are you feeling all right? दोनों का सेंस वही है गाइस कि क्या तुम ठीक हो, क्या तुम अच्छा महसूस कर रहे हो? Are you feeling all right? The doctor is on his way, doctor आ रहे हैं, डॉक्टर आ रहे हैं, doctor is on his way, the doctor is on his way, doctor आ रहे हैं। आइए डॉक्टर देखिए, come doctor take a look, come doctor take a look, आइए डॉक्टर देखिए, come doctor take a look, देखिए इन्हें क्या हुआ है। See what's wrong with him, see what's wrong with him, देखिए इन्हें क्या हुआ है। See what's wrong with him. Well guys, आज के इस वीडियो में इतना ही। जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए गाइस अगर आप इस चैनल पर नए हैं। गाइस अगर आप इन सारे सेंटेंसेस को सीखना चाहते हैं और अच्छे से English बोलना चाहते हैं तो वीडियो दोबारा देखिए, बार बार सेंटेंसेस को बोलना, बोलने की कोशिश कीजिए जिससे कि आप अपनी English को इंप्रूव कर सकते हैं। मैं आपसे अगले वीडियो मिलता हूँ। Till take care, keep practicing and thanks for watching.